तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप PicsArt यूज़ करते हैं और जब आप PicsArt में अपनी फ़ोटोज़ को सेव करने का ट्राई करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऐड आपको आ जाती है। आप अपनी फ़ोटोज़ को सेव नहीं कर पाते हैं अपने PicsArt में। तो आपको मैं बता देता हूं आपको ये प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे आप सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, इस फ़ोटो को मैं अगर आ, सेव करने का ट्राई करता हूं तो कुछ इस तरह से मुझे ये आएगा और यहाँ पर ये ऐड में लिखा हुआ है कि अगर मैं बारह मंथ के लिए इसको ख़रीदूँगा यहाँ पर छः सौ उनचास रुपये देकर, तो यहाँ पर मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, सेव कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, आपको किन बातों का ध्यान रखना है जिसकी वजह से आप इजीली जो है सेव कर पाएंगे अपनी किसी भी फ़ोटो को। तो चलिए जान लेते हैं आपको क्या करना होगा। स्टार्टिंग से मैं आपको बता देता हूँ एक बार। ये मैं यहाँ पर जो है टैक्स पर जाता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना ताकि उनको भी प्रॉब्लम आए तो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिखता हूँ, तो यहाँ पर ये लिखा मैंने, टेक्स्ट सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखा रहा है कि ये ये फ़ॉन्ट है आपके, जो टेक्स्ट के फ़ॉन्ट है आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे। आपको किन बातों का ध्यान रखना है। अब ये जो फ़ॉन्ट है गाइस देख सकते हैं, इसके सामने जो है क्राउन का निशान है, ये प्रीमियम है, इसको हम यूज़ नहीं कर सकते। अगर मैं इसको यूज़ करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर मैंने, ये तो सिंपल है, अगर मैं क्राउन वाले को यूज़ करता हूँ, सेव करता हूँ, तो सेम प्रॉब्लम मुझे फेस करती यहाँ करने को मिलती है। तो यहाँ पर इसको बैक करते हैं, बैक करके जहाँ पर क्राउन नहीं है इस यहाँ पर इस फ़ॉन्ट को यूज़ करके देख लेते हैं। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर इजीली मैं सेव कर सकता हूँ इसको। मैंने गैलरी में सेव कर लिया है गाइस, ईजिली आप सेव कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस इन्हीं बातों का आपको ध्यान रखना होगा। देख सकते हैं गैलरी में सेव हो चुका है। बस इन्हीं बातों का आपको ध्यान रखना और आपको कभी भी ये प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। होप आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.